दोस्तों मैं आपको heritage की गाड़िया दिखाता हूँ जो कि बहुत पुरानी गाड़ी विंटेज गाड़ियां भी बोलते हैं और यह second war में इस्तमाल किये गई थी इसमें कुछ गाड़िया पुलिस की है कुछ गाड़िया आर्मी वालो की है जो इस्तमाल की गई थी उस वक्त म वहारा उसके बाद में फिर कुछ दिक्कत इसमें होने लगी कि हैंडल मुवमेंट करते हैं तो फिर बाद में जोए हैंडल में दिया गया तो इदर में बहुत सारे फोर वीलर्स भी है चलो हम फोर वीलर्स देखते हैं और इसमें उनका एर भी दिया हुआ है कि कपकी मैनिफिक्ष्रिंग गाड़ी है तो यहां पे लगए पैसा उननीस वह पचास और तालीस चालीस साट पैसाट उननीस वह सतर के आसपास के मॉडल यहां पर दिखाय देंगे और तब के गाड़ियां बहुत ही यूनिक होती थी और सभी गाड़ियों में दो चीज़ आपको कॉमन दिखेंगी उस वक्त में भी गाड़ियों में वाइपर हुआ करते थे जब गाड़ी मैनुफेक्चरिंग गई और तब से आज तक वाइपर वही याने टेकनोलोजी पे चल रहे हैं और बाकि अगर आप फिनिशिंग देखो गाड़ी की तो बहुत ही जबर्दस तो तो गाड़ी में किदर भी आपको फाइबर यह प्लास्टिक का पार्ट नहीं दिखेगा हर जो भी पार्ट है पूरा मेटल कहीं पार्ट आपको बाहर से गाड़ी में दिखाए देंगी जो कि पूरा टीन का जो है पूरा एक बाड़ी दिखाए देगा कहीं पर भी नटबोल्ट या जॉइन वगर ऐसे ज्यादा उसमें नहीं है यह आप गाड़ी देख सकते हो इसमें कंपनी के नाम दिए हुए है अलाकि यहां से कैमरे में नहीं दिख रहे और उस टा इसमें हेडलाइट गोल हुआ करते थे हैडलाइट में कोई चेंजस नहीं है चाहे टू वीलर हो या फोर वीलर उस टाइम में है आप यहां पर देख सकते हो बोनट के तरफ में सामने में भी मिरर ग्लास दिये हुए है और क्यूंकि इसके जो साइड में जो है वहां पर नह करता है उपर का क्लिप के द्वारा तो यह ऐसा है और पहले अभी जो आ रही है वह एक्टमेटिक खुलने आज तो यह सभी गाड़ियों में सबसे हाइट में छोटी गाड़ी है बहुत ही जादा छोटी गाड़ी है हाइट में इसकी और अंदर बैटने के लिए सिर्फ दो थोड़ा जादा डिफिकल्ट है था उस टाइम में और क्योंकि हर कोई गाड़ी किसी का थी नहीं तो चलाना भी सभी को नहीं आता था तो इसके लिए बहुत मुश्किल था उस दोर में गाड़ी चलाना भी और यह आप देख सकते हो कितनी जबरत है सभी में अक्सर और के लाइट वैसे ही आपको दिखाए देंगे दोनों साइट से बॉडी का जो गोल पार्ट है सामने में आता है और उसमें लाइट फिट किये गए फोग लैंप नहीं हुआ करते थे और सभी गाड़ियों में आपको कॉमोन सी बात है कि सामने में एक सेफटी गाड दिखाए द करती थी और सर्विस सर्विस बेश थी और अभी जो है कंपनी जो है छूटया बनाने का काम कर पूरा घ्रओ चल्री चलsmell साल और his दे 240 परदस उस टाइम में टेक्नोलोजी हुआ करती थी आज के मुकाबले भी कही गुना ज्यादा और मजबूती भी थी तो आज भी वैसी गाड़े मैनुफेक्चर करना चाहिए जो कि मेटल बहुत कर रहे हैं और सेप्टी गाड लगा नहीं सकते सामने में उसके पुलिस चालान करती है लेकिन वह भी सही था अगर नहीं लगा है तो गाड़ी को नुकसान ज्यादा होता है क्रैचेस पड़ते हैं बंपर खराब होते हैं गाड अगर रहे तो गाड़ी को फ्रेंट में बंपर खराब नहीं होते हैं लेकिन बिजनस कैसे चलेगा कंपनियों का इसके लिए रूल बना दिया गया कि गार्ड नहीं लगानेगा लेकिन ये तो बहुत सतर साल पहले से यूज होते आ रहा है और इधर में जो आप गाड़ी देख रहे हो ये खाके कलर की नस कलर में ये गाड़ी सेकंड वार में इस्तेमाल करते थे पुलीस और जंगल सफारी यानि जंगल में घुमने के लिए इसे यूज किया जाता था उस टाइम में और सबके नंबर कुछ अलग अलग दिखाए देंगे तो ये इंफॉर्मेशन आपको कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रू बताना वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो शेयर करो ये नापूर के रमन सायस म अभी खताम हो चुका है एक दिन का था तो ये वीडियो ज़रू पसंद आया होंगा शेयर करो अपने दोस्तों को और ये गाड़ी विंटेज गाड़ियां उन्हें भी देखने दो और दिखाओ दोस्तों ऐसे वीडियो में आपको देखने के लिए मिलेंगे नापूर एक्